तो हेलो एवरीवन, आपका एक नए वीडियो में स्वागत करता हूं। तो Salman Khan से स्टार्ट करते हैं। उनकी सिकंदर मूवी की शूटिंग शुरू होने जा रही है और 40 दिनों का शेड्यूल रखा गया है जिसमें 1000 बुलेट्स यहाँ पे यूज़ होंगी और ये काफ़ी बड़ा सीन बताया जा रहा है भाई लोगों। एंड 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 काफ़ी बड़े तीन तीन एक्शन सीक्वेंसेस शूट होने वाले हैं। Salman Khan का एक प्लेन में एक्शन सीन शूट होगा जिसमें बताया जा रहा है कि विलन के बेटे से उनका यहाँ पे सीधा दुपेदू होने वाला है। अब विलन के बेटे कौन होंगे, यानी कि सत्यराज के जो बेटे होंगे इस मूवी के अंदर, उनसे Salman Khan का दुपेदू होगा और एक्शन सीन शूट होगा प्लेन में। एंड दोस्तों मूवी काफ़ी बड़े पैमाने पे ए आर मुरुगदास बनाने जा रहे हैं, यानी कि अब आप ये समझ लो कि एक के बाद एक अपडेट्स मूवी से रिलेटेड आती जा रही हैं और Salman Khan की ये मूवी इतना ज़्यादा हाइप क्रिएट करती जा रही है। तो सोच के चलो जब ये मूवी रिलीज़ होगी तो भाई क्या गदर होगा, क्या गदर मचेगा। भाईजान दोबारा से इस बार ईद पे कमाल करने वाले हैं। पिछली ईद तो चलो ये है कि इस बार रिलीज़ नहीं हुई, यानी कि ये जो ईद गई है इस बार रिलीज़ नहीं हुई, तो अगले साल इस ईद की भी ईदी भाईजान लेने वाले हैं। इसी वजह से इस मूवी पे काफ़ी ज़्यादा मेहनत कर रहे हैं और बहुत तारीफ़ और यहाँ पे जो हमारे पास अपडेट्स आ रही है इस मूवी की कमाल की आ रही है। लिटरली दोस्तों मैं कह रहा हूँ कि Salman Khan भाईजान इस बार तबाही मचाने वाले हैं। 500-600 करोड़ तो अब आप ये समझिए कि हर कोई दे रहा है। देखो भाई स्त्री 2 भी यहाँ पे आराम से 500 करोड़ कर सकती है, तो Salman Khan तो भाई एक अलग ही स्टारडम है, तो उनकी मूवी क्या हज़ार करोड़ नहीं कर सकती? Salman Khan के फैंस भी यहाँ पे अब ये आस लगा के बैठे हैं कि हमारे स्टार की भी मूवी अब हज़ार करोड़ 1100 करोड़ तो करे, क्योंकि बहुत टाइम हो चुका है। टाइगर 3 से उम्मीदें थी लेकिन वो नहीं हो पाई, लेकिन अब सिकंदर से हमें बहुत सी उम्मीदें हैं। तो सिकंदर क्या हज़ार करोड़ करेगी? नीचे कमेंट में ज़रूर बताएं कितना एक्साइट हो। बात करते हैं अब Hritik Roshan की। देखो Hritik Roshan से रिलेटेड आए दिन बहुत सारी न्यूज़ आ रही है और मैं आप लोगों को बता ही रहा हूँ। Hritik Roshan अगली मूवी वॉर 2 में दिखने वाले हैं, ठीक है। लेकिन अभी वॉर 2 से जो अपडेट आई है वो ये आई है कि जूनियर एनटीआर के चोट लग गई है और 2 महीने का जो शूटिंग का शेड्यूल था वो यहाँ पे अभी रोक दिया है, जो मैंने आप लोगों को बताया था। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि मूवी की रिलीज डेट पोस्टपोन होगी, नहीं भाई, मूवी को रिलीज़ होने में भी एक साल बाकी है और एक साल कोई ये नहीं है कि एक महीना है, एक साल बहुत बड़ा डिस्टेंस है। और वाईआरएफ कोई छोटा मोटा प्रोडक्शन हाउस नहीं है, वो आराम से अपने काम को ख़त्म कर लेगा। मूवी अगले साल अगस्त में 14 या 15 तारीख को 100% रिलीज़ हो रही है। आप ये मत सोचिए कि मूवी पोस्टपोन हो रही है, मूवी उसी डेट में रिलीज़ होगी, अभी एक साल बाकी है। फिर इसके बाद में Hritik Roshan आप लोगों को देखने को मिलेंगे अल्फ़ा मूवी में, और अल्फ़ा मूवी में अनिल कपूर भी Hritik Roshan के साथ में होंगे एंड बॉबी देओल भी, आलिया भट्ट एंड शर्वरी, ये चारों पांचों होंगे। लेकिन अब यहाँ पे क्लियर न्यूज़ आ रही है कि आलिया भट्ट एक रॉ एजेंट के रूप में हमें देखने को मिलेंगी एंड जो शर्वरी होंगी वो रॉ एजेंट नहीं होंगी। ये अभी एक र्यूमर है, ये अपडेट दोस्तों आई है जो कि अभी र्यूमर्स के तौर पे घूम रही है। इसको अभी कच्चा पक्का समझ लेना, क्योंकि ये बात घूम रही है और ये बात मैंने भी अपने सोर्सेज से पूछने की कोशिश की थी तो उसके बाद भी ये अपडेट नहीं है, लेकिन ये सोशल मीडिया पे घूम रही है, तो इसे कच्चा पक्का समझ सकते हैं, लेकिन इसको अभी डन नहीं करिएगा क्योंकि आगे जाके हो सकता है कि ये न्यूज़ गलत भी हो जाए, और अगर सही भी होती है तो मैं आप लोगों को यहाँ पे ज़रूर बताऊंगा। फिर आगे चलते हैं Akshay Kumar पे। देखो Akshay Kumar आए दिन न्यूज़ में लगे ही रहते हैं। मैं कहता हूं कि वो कोई मौका नहीं छोड़ रहे अपनी मूवी को रिलीज़ करने का, यानी कि भाई वो ईद पे भी आना चाहते हैं, वो दिवाली पे भी आना चाहते हैं, 15 अगस्त पे भी आ गए, और देखो 15 अगस्त पे तो दो दो बार आए हैं भाई। लेकिन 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 एक बार तो कामयाब हो ही गए, एक मूवी में तो कामयाबी मिल ही गई। After all horror comedy universe में उनका जो एक एडमिशन था वो स्त्री टू से हो चुका है, और अगली मूवी में वो हमें दिखने वाले हैं एक एज ए विलन सॉरी सरकटा। अब यहाँ पे दोस्तों एक नया नायाब नगीना, जो कि मैं कहता हूँ कि इस टाइम पे नंबर वन पे बॉलीवुड में जो डायरेक्टर है भाई, मेरे हिसाब से सिद्धार्थ आनंद से बढ़िया डायरेक्टर मेरी नज़र में तो कोई भी नहीं है। अगर हो तो आपकी नज़र में नीचे नीचे comment में ज़रूर बता, क्योंकि उसकी डायरेक्शन को देख के लगता है कि कोई हाई क्वालिटी एंड हाई, मैं कह रहा हूँ कि साला फोर की क्वालिटी में डायरेक्शन को देख रहे हैं हम, बहुत ही पढ़ाई लिखाई से मुझे ऐसा लगता है कि वो डायरेक्शन देता है। भाई कमाल का डायरेक्टर है, मैं कहता हूँ कि हुनर है उस आदमी के हाथ में। अब यहाँ पे जो उसका खुद का प्रोडक्शन हाउस है, यानी कि सिद्धार्थ आनंद साहब का, उनका खुद का जो प्रोडक्शन हाउस है मार्फ्लिक्स, ठीक है। अब उस प्रोडक्शन हाउस में अनगिनत फिल्में बन रही हैं, वो बहुत सारी फिल्मों को प्रोड्यूस कर रहे हैं, जिसमें से एक आध मूवी खुद भी डायरेक्ट करेंगे, जिसमें से एक मूवी है जो वो दो बड़े एक्शन डायरेक्ट, मतलब जो बहुत बड़े एक्शन मूवी बनाने वाले हैं, जिसमें दो बड़े एक्टर होंगे, अब ये नहीं पता बॉलीवुड से होंगे या साउथ से होंगे, जिसमें वो खुद उस मूवी को डायरेक्ट करेंगे। फिर रेड चिलीज के साथ में वो यहाँ पे कॉम कॉम्बो कर रहे हैं, किंग मूवी आ रही है। फिर क्रिश का भी यहाँ पे उन्होंने सारी कमान संभाली है। अब यहाँ पे Akshay Kumar के साथ में उनकी एक न्यू मूवी की अनाउंसमेंट हुई है भाई, ऑफिशियली अनाउंसमेंट है। और ये मूवी दोस्तों एकदम ज़बरदस्त तरीके से एक्शन ही एक्शन ही एक्शन आप लोगों को देखने को मिलेगा। देखो सिद्धार्थ आनंद यहाँ पे एक तो एक्शन डायरेक्टर हैं ही, ठीक है। फिर यहाँ पे जब Akshay Kumar आ जाते हैं तो Akshay Kumar एक एक्शन हीरो है, जो एक छवि बनी हुई है, वो तो एक किस्मत के बतौर है कि उनकी मूवी नहीं चल पा रही है। लेकिन अब जब मार्फ्लिक्स से Akshay Kumar जुड़ चुके हैं और बीच में सिद्धार्थ आनंद है, ये मैं आप लोगों को बता दूं, इस मूवी को डायरेक्ट करेंगे मिलन लुथरिया, जिन्होंने बादशाहों और कच्चे धागे जैसी फिल्में बनाई हैं। इस मूवी को डायरेक्ट करेंगे Akshay Kumar की और प्रोड्यूस कर रहे हैं सिद्धार्थ आनंद। लेकिन जो अच्छे और तगड़े सीन होंगे, मुझे ऐसा लगता है पर्सनल फील कि उसे सिद्धार्थ आनंद ही डायरेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि उनके अंदर पोटेंशियल है उन सीनों का, और जब वो पैसा लगा रहे हैं तो उनको यकीन है अपने ऊपर कि मैं ऐसे बड़े सीन, विशाल सीन मैं खुद ही डायरेक्ट करूँ, जिस तरीके से किंग में होने जा रहा है। अब सिद्धार्थ आनंद और Akshay Kumar का कॉम्बो आना, मैं कहता हूं कि Akshay Kumar का अगर इस मूवी से पहले कोई और मूवी से इनका कमबैक नहीं होता है तो 100% सिद्धार्थ आनंद की इस मूवी से उनका कमबैक होना तय है। और इस मूवी को बताया जा रहा है कि नेक्स्ट ईयर, लेकिन नेक्स्ट ईयर कंफर्म नहीं है, मुझे नहीं लगता है कि नेक्स्ट ईयर ये मूवी आ सकती है। देखो नेक्स्ट ईयर उनकी वेलकम टू द जंगल भी है, हाउसफुल 5 भी है, जॉली एलएलबी भी है। स्काई फोर्स इसी साल आएगी 2 अक्टूबर को, और उस मूवी को Lahore 1947 से जोड़ा जा रहा है। मतलब स्काई फोर्स को ये बताया जा रहा है कि वो 26 जनवरी को रिलीज़ होगी नेक्स्ट ईयर 2025, जबकि ये अभी एक बेबुनियाद बात है, ऐसा कुछ नहीं है। सनी पाजी के आगे Akshay Kumar नहीं आएंगे दोबारा से, जो OMG 2 में हाल हुआ है उनका, वो दोबारा से उस चीज़ को नहीं अपनाएंगे। देखो वो बात एक अलग है कि मैडॉक की मूवी है और मैडॉक का एक कंटेंट बोलता है भाई मुंह से, लेकिन मैडॉक भी इतने कोई बावले नहीं है कि 2 अक्टूबर से सीधा वो 26 जनवरी को लेके जाएंगे। तो वो अगर मान के चलो टीज़र उनका नहीं आया 15 अगस्त को, तो इसका मतलब ये नहीं है कि मूवी पोस्टपोन हो चुकी है। मूवी अगर पोस्टपोन होती तो मैडॉक वाले अभी तक कोई अनाउंसमेंट दे देते, क्योंकि अगस्त का महीना कंप्लीट होते ही मैडॉक वाले इसका टीज़र ज़रूर देंगे। Akshay Kumar की जैसे ऑल मूवीज़ होती हैं ना, जिस तरीके से अभी तक रिलीज़ हुई है, सरफिरा हुई है, फिर और भी जो सेल्फी जैसी मूवी, अगर इस तरीके की कोई अदर प्रोडक्शन हाउस होता तो मैं मान के चलता कि मूवी या तो पोस्टपोन हो गई है या फिर ये लोग टीज़र उसका डाल देते। लेकिन मैडॉक का जो एक कंटेंट है भाई, वो बोलता है मुंह से, और वो नहीं चाहेगा कि हम सनी पाजी के सामने जाएं, वो 2 अक्टूबर में ही रिलीज़ करेगा, क्योंकि 8-10 दिन उस मूवी को मिल रहे हैं। और देखो 8-10 दिन में और 2 अक्टूबर के पूरे ग्राफ में मैं कह रहा हूँ कि 8-10 दिन 15 दिन कोई बॉलीवुड की मूवी नहीं लग रही है, तो जो लग रही है वो साउथ की लग रही है। लेकिन 10 या 11 तारीख को एक लग रही है जो कि आलिया भट्ट की है, जिगरा।
अब देखा जाए जिगरा तो मुझे नहीं लगता कि Akshay kumar की स्काई फोर्स को रोक सकती है, क्योंकि 8-10 दिन होंगे, 8-10 दिन में ये मूवी का ग्राफ पता लगने वाला है कि ये किस दिशा में जा रही है। ठीक है, अब बात करते हैं shahid kapoor की। देखो shahid kapoor की अभी न्यू मूवी का कल अनाउंसमेंट हुआ है, साजिद नाडियाडवाला इस मूवी को प्रोड्यूस करेंगे, ठीक है, एंड विशाल भारद्वाज इस मूवी को डायरेक्ट करेंगे। ठीक है, प्रोडक्शन हाउस है साजिद नाडियाडवाला का और डायरेक्शन है विशाल भारद्वाज के। विशाल भारद्वाज के साथ में shahid kapoor ने ऑलरेडी दो फिल्मों में काम किया हुआ है, एक है कमीने और एक है हैदर। अब दोनों फिल्में उठा के देख लो, अगर नहीं देखी तो जाके देख लो, डायरेक्शन देखो, कंटेंट देखो और किस लेवल पे काम किया गया है और किस लेवल पे डायरेक्शन हुई है दोनों ही फिल्मों में। जबकि हैदर मूवी को तो भाई नेशनल अवार्ड तक मिला है, तबू थी, के के मेनन थे, बेहतरीन कलाकार थे। के के मेनन के सामने अगर shahid kapoor काम कर रहे हैं तो भाई एक बहुत बड़ी बात होती है। पहली बार उनका कॉम्बो देखने को मिला था इन दोनों का, के के मेनन का और shahid kapoor का। इसके बाद में वो फर्दी में हमें देखने को मिले। फर्दी में तो खैर बहुत ही उम्दा काम किया है दोनों ने, बहुत ही अलग ही लेवल पे जा चुके हैं। एंड यहाँ पे देखो मैं सीधा सीधा कहूँगा कि shahid kapoor की ये मूवी काफ़ी बड़ी होने वाली है, क्योंकि साजिद नाडियाडवाला ने ये कहा है कि हम बहुत ही बड़े बड़े सीन इस मूवी के अंदर लाने वाले हैं और थोड़े से अलग होंगे, जो अभी तक हम देखते हुए आ रहे हैं उनसे काफ़ी अलग होंगे। अब किस तरीके के होंगे ये तो खैर मूवी में हमें देखने के बाद ही पता लगेगा। बाकी shahid kapoor की छत्रपति शिवाजी जो अपडेट आई थी उससे कोई भी अभी यहाँ पे न्यूज़ नहीं आ रही कि वो मूवी कब रिलीज़ होगी। मे बी देखो नेक्स्ट ईयर बताया जा रहा है कि साजिद नाडियाडवाला के प्रोडक्शन हाउस वाली मूवी रिलीज़ होगी नेक्स्ट ईयर 2025 में। फिर देवा भी आ रही है देखो, तो यहाँ पे shahid kapoor की अगले साल दो मूवी तो कन्फर्म है, दो मूवी 100% आएंगी ही आएंगी। बाकी जो सागा अश्वत्थामा वाली है उससे कोई यहाँ पे अभी अपडेट नहीं आ रहा है प्रोडक्शन हाउस की तरफ से, पूजा एंटरटेनमेंट की तरफ से। एंड छत्रपति शिवाजी उससे भी कोई अपडेट नहीं आ रहा है। बाकी उसको जो I think so उसको जो बना रहे थे छत्रपति शिवाजी को मैंने बताया था शायद अमर अमर कौशिक है, कौन है, अगर छत्रपति शिवाजी को कौन डायरेक्ट कर रहा है shahid kapoor वाली, नीचे comment ज़रूर बताना। मेरे दिमाग में था, नाम निकल गया है, वीडियो चल रही है, मैं यहाँ पे कट नहीं कर सकता, नीचे comment में ज़रूर बताना। उन्होंने कहा है जो भी है ना डायरेक्टर, मेरे नाम ध्यान से निकल रहा, जो भी उनके डायरेक्टर है उन्होंने कहा है कि उसकी स्क्रिप्ट पे काम चल रहा है। हो सकता है इसकी जो शूटिंग है वो नेक्स्ट ईयर जाके ये लोग शुरू करें जब देवा रिलीज़ हो जाए। तो ये दोस्तों काफ़ी ज़्यादा अपडेट थी। बाकी Lahore 1947 को जो बताया जा रहा है कि स्काई फोर्स से क्लैश हो रही है, तो भाई ऐसा नहीं हो सकता और ये सब बेबुनियाद बात है, गलत बात है। बाकी देखो जब तक ऑफिशियली अनाउंसमेंट स्काई फोर्स की नहीं आ जाती जब तक तो मैं यही कहूँगा कि नहीं, ऐसा हो ही नहीं सकता। मुझे यकीन ही नहीं हो रहा है कि ऐसी न्यूज़ फैलाई भी क्यों जा रही है। बाकी ऑफिशियल अनाउंसमेंट आएगी उसके बाद बात करते हैं, ऐसा क्या है। अभी तो ये सब बेकार की बातें हैं, ऐसा सोचना भी पाप है। नीचे comment में ज़रूर बताएं कि आप कौन सी मूवी को और कौन से अपने एक्टर को यहाँ पे देखना जो है पसंद करते हैं और किस एक्टर के आप फ़ैन हैं। मिलता हूँ अगली वीडियो में। Thanks for watching.